So hello everyone, कैसे हैं सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे, आप पढ़ रहे होंगे और वीडियोस रेगुलर आ रही हैं। neet एस्पिरेंट्स के लिए बहुत अच्छा सा आ रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर अभी तक नहीं किया, और वीडियो को लाइक कर देना जरूर, वीडियो पसंद आने वाली है। बाकी वीडियोस में भी लास्ट थ्री वीडियोस तुम afmc के ऊपर देख सकते हो। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज के वीडियो का टॉपिक है कि ऐसी कुछ पांच चीज़ें जो आपको aiims के बारे में नहीं पता होंगी या पता भी होंगी, तो ये पांच चीज़ें डिटेल में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि aiims जो आपको एक अलग ही कैटेगरी में आता है कॉलेजेस में, क्यों आता है, उसके ये मेन फाइव रीजंस हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं यार बिना किसी देरी की और intro. फर्स्टली आज मैं एक चीज़ आप लोग के साथ बताने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ। आप लोग कमेंट करते हैं और बच्चे रिप्लाई, मैं रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो इसमें एक ट्विस्ट है कि जो बंदे कमेंट करेंगे, ठीक है, और अगर वो मुझे रैंडम सब्सक्राइबर्स में मिले या फिर कमेंट किए और रैंडम सब्सक्राइबर्स में आ रहे हैं, तो मैं ज़रूर उनको यहाँ पे एक शाउट आउट दूंगा नेक्स्ट वीडियो से। सो मेक श्योर कि आप कमेंट करें जो भी आपको इस वीडियो का बेस्ट पार्ट लगा, और सब्सक्राइब करें। जब वो दोनों चीज़ मैच करेगी तो मैं आपको शाउट आउट दूंगा यहाँ पे फॉर श्योर। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला रीज़न हमारे पास आता है वो है affordibility. affordibility एक ऐसी चीज़ है जो मेडिकल इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रखती है, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो आपको वन सी आर तक चार्ज करते हैं एम बी बी एस का। फॉरेन में और ज़्यादा रहता है, fifty lakhs, sixty lakhs, seventy lakhs, आपके यूक्रेन में फोर्टी लैक्स मिनिमम फीस रहती है। तो affordibility बहुत ज़रूरी चीज़ है। बहुत सारे यहाँ पे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं जो बहुत कम फीस देते हैं, बट इतना कम कोई नहीं दे सकता है। अगर एक जिपमर, बी एच यू, ये लोग का भी करीबन बी एच यू का भी टेन के इलेवन के प्लस रहता है, बट aiims की जो total five point five years की फीस है वो है फाइव पॉइंट एट के। अकेडमिकली पूरी उसकी फाइव पॉइंट एट के फीस है, उसमें आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल्स और वगैरह वगैरह भी आ जाते हैं। fooding बस अलग है, हॉस्टल चार्जेस भी उसी में आ जाते हैं, बस आपकी fooding पार्ट अलग है, ठीक है। fooding का कुछ twenty four hundred per month आपको लगता है, ठीक है। और लेकिन आपके जो बाकी सारे बिल्स हैं वो है five thousand eight hundred rupees बस, absolutely five point five years का बस इतना ही। और अगर आप यहाँ से देखो, आप last year last year four point five years के बाद जो वन ईयर का इंटर्नशिप करेंगे, उसमें अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड का भी रखते हो ना इन हैंड स्टाइपेंड, तो करीबन वो कितना हो जाता है, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी थाउजेंड कर लो तो आपको मिल जाएगा two lakh forty thousand type. तो जितना आप इन्वेस्ट करते हैं उससे ज़्यादा आप निकाल ही लेते हैं कोर्स कंप्लीट करते करते। तो affordibility बहुत बड़ी चीज़ है, जिससे छोटे से छोटे जगह के बच्चे, मीडियम क्लास, लोअर क्लास, बहुत लोअर क्लास बच्चे भी इसे अफोर्ड कर सकते हैं और इतने प्रीमियम इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं मेरिट ला के और मेहनत करके अपने ड्रीम्स को अचीव कर सकते हैं। नंबर टू पे मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगती है वो है fooding. fooding इसलिए मैं कहूँगा क्योंकि सबसे पहली बात तो आपको रूम सर्विस मिल जाती है। अगर आप क्लास से आ रहे हो और आपको नहीं मन है कि मैं मेस में जाके खाऊं, तो आप वहाँ से रूम में मंगा सकते हो और रूम में खा सकते हो। ये बहुत ही कम कॉलेजेस में होता है, बहुत ही कम, बहुत ज़्यादा कम कॉलेजेस में बेसिकली। तो ये fooding जो मेरे को सबसे बेस्ट fooding का यही चीज़ लगता है। प्लस एक और देखें तो बहुत ज़्यादा क्लीनिनेस, हाइजीनेस और अच्छे अच्छे फूड। बेसिकली बहुत लोग वेज होते हैं, बहुत लोग नॉन वेज होते हैं, बहुत लोग दोनों होते हैं, तो उनके हिसाब से हमेशा डेली का एक अच्छा शेड्यूल, प्रिपेयर किया जाता है वीक का और उस हिसाब से fooding होती है, जो कि one of the best fooding कहा जाता है आपके सारे इंडियन इंस्टीट्यूट्स ऑफ में। मतलब जितने भी आपके आई I Ts हैं, एन आई टीज़ हैं, बी I Ts हैं, मेडिकल कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं और aiims है, तो aiims के फूड को बहुत ही अच्छा माना जाता है कंपैरिजन अगर बाकियों से करें तो। इसमें बाकियों को मैं कुछ मतलब ये नहीं बोल रहा ख़राब होता है, बट aiims का बहुत अच्छा होता है, मैं ये बता रहा हूँ बेसिकली। सो इसके बाद चलते हैं नंबर थ्री की ओर। नंबर थ्री जो सबसे बेस्ट चीज़ मुझे लगती है वो लगती है flexibility. Flexibility इस सेंस में कि flexibility का मतलब होता है ना कि आप फ्लेक्सिबल हो, आप जब मन आपका बाहर जा सकते हो। aiims में ये चीज़, अगर आपको रात के बारह बजे भी बाहर जाना है आप जा सकते हो, आपको कोई रोकेगा नहीं। आप हॉस्टल के बाहर जा सकते हो, आपको नाइट आउट करना है आप नाइट आउट कर सकते हो, आपको घर जाना है आप किसी भी टाइम में जा सकते हो। कोई ये नहीं है कि आप इसी टाइम में कैंपस से जा सकते हो, इसी टाइम में हॉस्टल आ सकते हो, इसी टाइम में हॉस्टल जा सकते हो, ऐसा कोई बाइंडिंग नहीं है। तो सबसे बेस्ट चीज़ हमको ये लगता है कि ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल चीज़ है जो स्टूडेंट सबको चाहिए होता है, ये सिर्फ flexibility. और नंबर फोर पे इसी से रिलेटेड है, वो है freedom. Freedom in a sense उसमें ये भी आ गया, प्लस एक चीज़ और आ गया, आपको रूम में रूम आपको जिसके साथ शेयर करना है आप कर सकते हो, आपको अपने जिन फ्रेंड्स को लाना है आप ला सकते हो, रख सकते हो, आप उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकते हो, बात कर सकते हो, आप डिफरेंट चीज़ें रूम में कस्टमाइज कर सकते हो, आपको जैसा मन है आप रूम को ऐसे कस्टमाइज कर सकते हो, आपको अपने दोस्तों के साथ जैसे रहने का मन है रूम के अंदर वो कर सकते हो। किसी भी चीज़ का आपको बाइंडिंग देखने को नहीं मिलता है। तो flexibility, freedom और fooding, ये तीन चीज़ मुझे बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ लगती हैं जो कि aiims आपको प्रोवाइड करता है और कोई इंस्टीट्यूट इतना प्रोवाइड नहीं करता जितना aiims प्रोवाइड करता है। अब ला फोर्थ चीज़ पे चलते हैं, सॉरी फिफ्थ चीज़ पे चलते हैं जो कि आपका पर्सनल personality growth. सो इस चीज़ को ध्यान से एक बार समझते हैं इसका क्या मतलब है मेरा। सो personality growth से बेसिकली मेरा ये मतलब है यहाँ पे कि personality growth से मेरा बहुत सारे कॉलेजेस मेडिकल सेक्टर की अगर मैं बात करूँ, इंजीनियरिंग सेक्टर में आपको clubs, committees and different societies देखने को बहुत सारी मिल जाएंगी, बट जब अगर मेडिकल की बात करूँ तो बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो इसमें इतना इंटरेस्ट नहीं रखते हैं, क्योंकि बच्चों को पढ़ाई में बहुत ज़्यादा डालना पड़ता है, वो ज़्यादा टाइम पढ़ाई में बिजी रहते हैं क्योंकि मेडिकल हार्ड है, सब बोलते हैं एम बी बी एस हार्ड होता है या कंपैरिजन टू अदर डिग्रीज। तो बेसिकली यहाँ पे बट aiims में बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है personality growth में। आपके different types of club, societies और फेस्ट, आपको फेस्ट, फ्रेशर पार्टीज और ऐसे हर टाइम कुछ फेस्टिवल्स पे पार्टीज, ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं। तो एक personality growth होता रहता है जिसमें आप कहीं स्पीच दे रहे हो, डांस कर रहे हो, सिंगिंग कर रहे हो, कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हो, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हो, ठीक है। एक इंटर जो आपका इंटर aiims करके स्पोर्ट्स होता है शायद आपका, मैं इस चीज़ को लेकर श्योर नहीं हूँ, एक भैया बता रहे थे aiims के ही थे वो, तो वो बता रहे थे, तो होता है। तो वो एक चीज़ हुआ जिनसे आपकी ना पर्सनैलिटी बहुत ग्रोथ करती है। एज एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी होती है लाइफ में, ठीक है। तो उसमें जितना ज़्यादा पार्टिसिपेट करेंगे हमारा पर्सनैलिटी उतना ज़्यादा ग्रोथ करेगा। सिर्फ नॉलेज ही personality growth नहीं कर सकता है। तो ये चीज़ें aiims में आपको बहुत बड़ा एक एक्सपोजर मिलता है। मेडिकल सेक्टर में ये चीज़ कम है अभी तो फिलहाल कम है, बट aiims में आपको बहुत बड़ा ये एक्सपोजर मिलता है। बहुत सारे कॉलेजेस में है, अच्छा खासा है, मैं ये नहीं बोल रहा कहीं नहीं है, हर जगह अच्छा खासा है, बट aiims में एक ब्रॉडर एक्सपोजर आपको दिया जाता है, ठीक है। तो ये पांच चीज़ें मुझे बहुत बेस्ट लगती हैं aiims की, ठीक है। अगर आप एग्री करते हो तो प्लीज़ कमेंट में बताओ, और कोई ऐसा चीज़ जो आपको लगता है कि ये भी चीज़ आपको बहुत पसंद है तो उसको भी कमेंट में बताओ। प्लस आप कमेंट कर सकते हो अपने वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट और सब्सक्राइब कर सकते हो, तो जब वो मैं, मैं देखूंगा और मैं नेक्स्ट वीडियो में शाउट आउट जरूर दूंगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार, तब तक के लिए सिया। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, तब तक के लिए see ya, have a good day, bye bye and take care.